नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर आम आदमी पार्टी से आ रही है। आम आदमी पार्टी के नेता और राज्यसभा सांसद रहे Sanjay Singh, जो फिलहाल तिहाड़ जेल में बंद है, वो बार-बार अपनी जमानत याचिका को लेकर कोर्ट के चक्कर लगा रहे हैं। ऐसे में हाल ही में बात करें तो Sanjay Singh ने High Court में जमानत याचिका दाखिल की थी, एक याचिका दाखिल की थी जिसमें जमानत अर्जी की बात की गई थी। अब इस पूरे मामले में आज High Court में एक बड़ी सुनवाई होती हुई नजर आएगी। दरअसल जानकारी के अनुसार दिल्ली आबकारी नीति घोटाले से संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ED ने आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh को गिरफ्तार किया हुआ है। इस मामले में Sanjay Singh ने जमानत के लिए High Court का दरवाजा खटखटाया है। जमानत याचिका को लेकर आज सुनवाई होनी है। आपको बता दें, न्यायमूर्ति स्वर्णकांत शर्मा के समक्ष सुनवाई की जाएगी। पिछले साल 4 अक्टूबर को ED द्वारा गिरफ्तार किए गए राज्यसभा सदस्य ने मनी लॉन्ड्रिंग में उनकी जमानत याचिका खारिज करने के निचली अदालत के 22 दिसंबर के आदेश को चुनौती दी है। आपको बता दें कि निचली अदालत ने उस वक्त कहा था कि यहाँ पर Sanjay Singh को हम बाहर नहीं कर सकते हैं क्योंकि जो उनके ऊपर मामले हैं वो वास्तविक हैं। ये मामला 2021-2022 के लिए दिल्ली शराब की आबकारी नीति को तैयार करने और यहाँ पर भ्रष्टाचार से संबंधित मामले देखे जाते हैं। हालांकि बाद में नीति को रद्द कर दिया गया। उसके बाद तमाम तरीके की जांचें हुई और जांच में पता चला कि यहाँ पर Sanjay Singh, अ, एक तरीके से गुनहगार पाए जाते हैं। ED अधिकारी उन्हें गुन-, गुनहगार बताती है और गिरफ्त में ले लेती है। अब एक तरफ आज इस मामले में सुनवाई होनी है कि Sanjay Singh को High Court से राहत मिलेगी या फिर झटका मिलेगा, ये तो सुनवाई के बाद में ही पता चलेगा। लेकिन एक बड़ी राहत Sanjay Singh को दी गई जब वो खुद राज्यसभा का नामांकन दाखिल करने के लिए वो खुद वहां पर संसद में जा सकते हैं। ये राहत उन्हें दी गई। अब इसी राहत के साथ देखना होगा कि क्या High Court से भी उन्हें राहत मिलती हुई नजर आएगी।